स्वागत है आपका हमारे चैनल में। शुरुआत करते हैं IndiNews Quicks का। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच में पांचवा T20I मैच, जो कि डिसाइडर मैच भी था, Bengaluru में खेला जा रहा था, लेकिन बारिश के चलते हो गया रद्द और भारत की बल्लेबाजी में केवल 3.3 ही ओवर हो पाए। अगर मैच में कम से कम 5-5 ओवर के साथ मैच को शुरू करना था तो रात के दस बज के दस मिनट में मैच शुरू होना चाहिए था, लेकिन नहीं हो पाया लगातार बारिश के चलते। In the short period of action that was possible before the rain set in, India managed to score 28 with the loss of 2 wickets and Rishabh Pant lost his fifth straight toss and was asked to set a total once more. John Campbell के अंठानवे के नाबाद पारी के चलते West Indies को 1-0 की बढ़त मिल गई, वो भी 7 विकेटों के जीत के साथ पहले टेस्ट मैच में जो खेला जा रहा था Antigua में। और इसी के साथ 2 मैच के टेस्ट सीरीज में 1-0 की बढ़त हो चुकी है West Indies के पास। Needing just 35 more on the fourth morning after having lost Uh, already 3 wickets to Khaled Ahmed inside 4 overs last evening in a chase of 84. The overnight unbeaten pair of Campbell and Jermaine Blackwood took just 7 overs to polish off the target. Back, uh, Blackwood जो कि तीसरे दिन के स्टंप होने तक 17 पे नाबाद बने हुए थे, उन्होंने नाबाद 26 रनों की पारी खेली। तो वहीं पे कैमर रोच को चुना गया player of the match. This is West Indies' third win in ICC Test Championship, uh, taking them to 42 points, while Bangladesh have 7 defeats against their name and are still at the bottom of the table. Pathum Nissanka और Kusal Mendis के बीच में 213 रन की बेहतरीन साझेदारी के साथ ही उन्होंने दो सौ बानवे रन का लक्ष्य प्राप्त कर लिया और श्रीलंका को दिला दी 2-1 की बढ़त 5 मैचों के ओडीआई सीरीज में Australia के खिलाफ। While Nissanka went on to register his maiden ODI century, Mendis made 87 of 85 before getting retired hurt with a suspected, uh, hamstring. Uh, none of the bowling changes worked for Australia, with the Sri Lanka pair looking good to get the job done by themselves. और इससे पहले जब Australia को जरूरत थी कि आखिरी ओवर में आके वो बेहतरीन फिनिशिंग दे सके, तब वह वहां पे अच्छे बल्लेबाजी करते हुए दिखे पहले मैक्सवेल, उसके बाद ट्रेविस हेड, जिसके चलते ही 291 रन खड़ा कर पाया था Australia तीसरे ओडीआई मैच में। इंग्लैंड ने हासिल किया 10 सुपर लीग पॉइंट्स और इसी के साथ 2-0 की अजय बढ़त हो चुकी है इंग्लैंड के पास 3 मैचों के ओडीआई सीरीज में नीदरलैंड्स के खिलाफ। दूसरा ओडीआई मैच भी एम्स्टेलवीन में खेला गया था संडे को जून 19 को, और इस बार भी इंग्लैंड ने थोड़ा सा कम मजेदार जीत हासिल किया। इंग्लैंड की तरफ से उनके सलामी बल्लेबाज Jason Roy और Phil Salt ने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए एक सौ उनतालीस रनों की साझेदारी की और इंग्लैंड को जिला, दिला दी 6 विकेटों से जीत। डच की तरफ से पहले बल्लेबाजी करते हुए इस बार सम्मानजनक स्कोर वो खड़ा कर पाए थे 235 रन 7 विकेट के नुकसान पर।
Stand-in skipper Scott Edwards would top score for the Dutch with 78 from number 5. The Dutch Tongan Australian keeper stepping into captaincy after Peter Seelaar was ruled out by the recurrence of chronic back complaint, one which would force him to announce his retirement from international cricket at the close of play. भारतीय घरेलू क्रिकेट के महारथी मुंबई टीम ने औपचारिकता पूरी की Ranji Trophy के फाइनल में पहुंचने का। उन्होंने सेमीफाइनल में उत्तर प्रदेश को हराया शनिवार को। The 41-time champions Mumbai thoroughly dominated from the first ball of the game, which ended in a draw at the Just Cricket Academy ground. Mumbai की तरफ से पहले पारी में उन्होंने बनाया था तीन सौ तिरानवे रन और उसके बाद उत्तर प्रदेश को महज 180 रनों पे ढेर कर दिया और इसी के साथ एक बड़ी बढ़त हासिल कर ली थी। Mumbai will meet Madhya Pradesh in the final, which will be played at M. Chinnaswamy Stadium from June 22. Madhya Pradesh defeated West Bengal in the semis by 174 runs. आज के लिए बस इतना ही, कल फिर से आपसे मिलेंगे और जाने से पहले आप जरूर इस वीडियो को कीजिएगा लाइक, शेयर और चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब बेल आइकन के साथ। धन्यवाद।